इलेक्ट्रिक सेगमेंट में मोस्ट पॉपुलर गाड़ियों की बात करें तो मिड फैमिली बजट में tata tiago ev खूब बिक रही है और लॉन्च के चार महीने में ही दस हज़ार से ज़्यादा यूनिट सेल कर चुकी है। और दोस्तों, देश की प्रमुख वाहन निर्माता कंपनी टाटा मोटर्स ने ऐलान किया है कि उन्होंने कस्टमर को दस हज़ार tiago ev डिलीवर कर दी हैं और इस मील के पत्थर को हासिल करने में निर्माता को सिर्फ चार महीने लगे हैं। और tiago ev भारत में सबसे तेज बुक की गई ईवी भी है, जिसे सिर्फ 24 घंटे में 10,000 बुकिंग और दिसंबर 2022 तक 20,000 बुकिंग हासिल हुई थी। बात करें इसके ट्रिम्स और कीमत की, अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो मॉडल लाइनअप को चार ट्रिम्स में पेश किया गया है। फर्स्ट है एक्स ई, सेकंड है एक्स टी, थर्ड है एक्स जेड प्लस और फोर्थ है यानी टॉप एंड मॉडल है X Z plus tech L U X. Tiago EV की कीमत 8.69 लाख रुपए से स्टार्ट होती है और इसमें दोनों ऑप्शंस आते हैं बैटरी पैक के, और इसमें है दो option lithium ion battery pack के। फर्स्ट है 19.2 किलोवाट, सेकंड है 24 किलोवाट। तो फर्स्ट वाले पैक से मिलती है 250 किलोमीटर की रेंज, जबकि सेकंड वाले से यानी 24 किलोवाट वाले से मिलती है 315 किलोमीटर की रेंज। और इस इलेक्ट्रिक हैचबैक में टाटा की जिप्ट्रॉन हाई वोल्टेज आर्किटेक्चर है, जिसमें एक permanent magnet synchronise electric motor मिलता है। और बात करें 19.2 किलोवाट बैटरी पैक की तो 45 किलोवाट इलेक्ट्रिक मोटर है जो 61 bhp की पावर और 110 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करती है। 6.2 सेकंड में 60 किलोमीटर की रफ्तार गेन कर सकती है, जबकि बड़े पैक में यानी 24 किलोवाट बैटरी पैक में 55 किलोवाट इलेक्ट्रिक मोटर है जो 74 bhp की पावर और 114 एनएम का टॉर्क जनरेट करती है और 5.7 सेकंड में 0 से 60 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार गेन कर सकती है। और बैटरी चार्जिंग की बात करें जो कि किसी भी इलेक्ट्रिक गाड़ी का मेन पॉइंट होता है, तो टाटा मोटर्स का कहना है कि tiago ev के बैटरी पैक को 50 किलोवाट डीसी चार्जर से सत्तावन मिनट में 80% तक चार्ज किया जा सकता है और स्टैंडर्ड 3.3 किलोवाट होम चार्जर और ऑप्शनल 7.2 किलोवाट एसी फास्ट चार्जर के साथ मिलता है, जो 19.2 किलोवाट वाले बैटरी पैक को 5 घंटे 5 मिनट में, 6 घंटे 20 मिनट में और 3 घंटे 35 मिनट में चार्ज कर सकता है। और tiago ev का मार्केट में मुकाबला सिट्रॉन ई सी थ्री और हाल में ही लॉन्च हुई एम जी कॉमेट ईवी से है। ई सी थ्री की बात करें तो 10.19 लाख से प्राइस स्टार्ट होता है, जबकि कॉमेट ईवी की शुरुआती कीमत 7.98 लाख है। दोनों ही कीमतें एक्स शोरूम है। और अगर आप न्यू इलेक्ट्रिक कार परचेज करने का प्लान बना रहे हैं तो एम जी कॉमेट ईवी या फिर सिट्रॉन की सी थ्री ईवी या टाटा मोटर्स की tiago ev कौन सी परचेज करना चाहेंगे और उसके क्या रीजंस होंगे, कमेंट्स में अवश्य लिखिए। और अगर आप भी रहना चाहते हैं AUTOMOBILE वर्ल्ड्स की हर इंफॉर्मेशन से अपडेट तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और अगर आपकी कोई इंपॉर्टेंट क्वेरी है किसी भी गाड़ी की परचेजिंग के लिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पर भी लाइव चैट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। इंस्टाग्राम आईडी आपके लिए स्क्रीन पर शेयर की जा रही है।